Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान टू कलर पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस पैटर्न को कैप, ब्लाउज, जैकेट आदि में भी अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। दोस्तों, आप मुझसे फेसबुक और इंस्टा में भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डाल लेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर बना लेंगे। तो देखिए, यहाँ पे हमारा फर्स्ट कलर रेड है और सेकंड कलर हमारा वाइट है। आप कोई भी कलर अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए, जो हमारा फर्स्ट कलर होगा उससे हमने बॉर्डर बना के कंप्लीट कर लेनी है और बॉर्डर कंप्लीट होने पे फर्स्ट रो में हमारा सेकंड कलर आएगा। अब देखिए, यहाँ पे सेकंड कलर वाइट है, आप कोई भी कलर अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए, हम यहाँ पे सेकंड कलर को ऐड कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से ये हमने सेकंड कलर को यहाँ पे ऐड कर लेना है। ये पहला फंदा हम ऐसे बुन के उतार लेंगे। ये देखिए, ये पहला फंदा हमने बुन के उतारा। अब देखिए, जो नेक्स्ट फंदा है इसको हम सीधा बुन लेंगे। ये नेक्स्ट फंदा हमने सीधा बुना। फिर देखिए, एक फंदा हमने ऐसे बिना बुने उतार लेना है। ये एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे। ये एक फंदा हमने सीधा बुना, फिर एक फंदा हम बिना बुने उतार लेंगे। फिर देखिए, नेक्स्ट फंदा सीधा बुन के उतारेंगे और नेक्स्ट फंदा हमने बिना बुने उतारना है। और देखिए, इस तरीके से हमने सिलाई डालनी है, जैसे हम उल्टा फंदा बुनते हैं इस तरीके से हम सिलाई डालेंगे और इस फंदे को बिना बुने उतारेंगे। फिर नेक्स्ट फंदा हम सीधा बुन के उतारेंगे। नेक्स्ट हमने यही प्रोसेस रिपीट करते जाना है और फर्स्ट रो को कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए, ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए, बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए, पहला फंदा उतार लेंगे। ये पहला फंदा उतार लेना है, धागा अपनी ही साइड रहेगा। और देखिए, जो नेक्स्ट फंदा हमने बिना बुने उतारा है, इस फंदे को हम ऐसे ही बिना बुने उतार लेंगे। फिर धागा पीछे करेंगे और देखिए, जो नेक्स्ट फंदा हमने बुन के उतारा है इसको हम सीधा बुन के उतारेंगे। ये देखिए, फिर धागा अपनी साइड करेंगे और देखिए, नेक्स्ट फंदा हमने बिना बुने ही उतार लेना है। फिर धागा पीछे करेंगे और देखिए, नेक्स्ट फंदा देखिए जो सेकंड कलर से बुना है इसको हम बुन के उतारेंगे और सीधा बुनेंगे। ये देखिए, फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा ये बिना बुने उतारेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा बुन लेंगे, फिर धागा अपनी साइड, ये फंदा हमने देखिए जो फर्स्ट कलर से है इसको बिना बुने उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे और सेकंड कलर वाले फंदे को बुन के उतारेंगे। धागा अपनी साइड, फर्स्ट कलर का फंदा बिना बुने और सेकंड कलर का फंदा बुन के उतारेंगे। सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और रॉन्ग साइड से अपनी सेकंड रो कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए ये रॉन्ग साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो, अब थर्ड रो में भी हमारा सेकंड कलर आएगा। तो देखिए पहला फंदा ऐसे ही बिना बुने उतार लेंगे। ये पहला फंदा हमने बिना बुने उतारना है। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा है सेकंड कलर से बना हुआ, इसको देखिए ऐसे ही बिना बुने उतार लेंगे। इस फंदे को हमने बिना बुने उतारना है और देखिए जो फर्स्ट कलर से बना हुआ फंदा है इसको हम बुन के उतारेंगे। ये देखिए अब नेक्स्ट फंदा हम बिना बुने उतारेंगे और नेक्स्ट फंदा बुन के उतारेंगे। ये देखिए ये नेक्स्ट फंदा देखिए जो सेकंड कलर से बना है इसको हमने बिना बुने उतारना है और फर्स्ट कलर वाला फंदा हम बुन के उतारेंगे। ये फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो है। अब देखिए नेक्स्ट फंदा बिना बुने और नेक्स्ट फंदा बुन के उतारेंगे। सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से हमने अपनी थर्ड रो कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो। अब फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड से जो फंदा हमने बुन के उतारा है उसको हम बैक साइड से सीधा बुनेंगे। ये देखिए ये फंदा हमारा सीधा आ गया, धागा अपनी साइड। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है उसको हम बैक साइड से भी बिना बुने उतारेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा बुन के उतारेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा बिना बुने उतार लेंगे। फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा बुन के उतारेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे। अब देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारना है वो फ्रंट साइड से भी हमने बिना बुने ही उतारा है। तो देखिए इसको हम बिना बुने ही उतार लेंगे, धागा पीछे। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से जो फंदा हमने बुन के उतारा है उसको हम बैक साइड से भी बुन के उतारेंगे और सीधा बुनेंगे।
ये देखिए धागा अपनी साइड, एक फंदा बिना बुने, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा बिना बुने, धागा पीछे, एक फंदा सीधा बुन लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा बिना बुने, धागा पीछे, एक फंदा सीधा बुन के उतारेंगे। फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा हम बिना बुने उतार लेंगे और लास्ट का फंदा हम बुन के उतार लेंगे। ये देखिए, ये देखिए बैक साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में फर्स्ट कलर आएगा तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट कलर रेड है, आप कोई भी कलर अप्लाई कर सकते हैं। और देखिए जो फर्स्ट कलर से हमारा यहाँ पे पैटर्न आएगा वो पैटर्न हमारा रिपीट होगा। तो देखिए यहाँ पे रिपीट रो, पहला फंदा ऐसे बुन के उतार लेंगे। ये पहला फंदा हमने बुन के उतारना है। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा है इसको भी हम सीधा बुन लेंगे। ये नेक्स्ट फंदा हम सीधा बुनेंगे और नेक्स्ट फंदा हमने ऐसे बिना बुने उतार लेना है। नेक्स्ट फंदा हमने बिना बुने उतारा। फिर देखिए जो नेक्स्ट फंदा आएगा इसको हम सीधा बुन के उतार लेंगे और नेक्स्ट फंदा हम बिना बुने उतार लेंगे। फिर नेक्स्ट फंदा हम सीधा बुन के उतारेंगे, नेक्स्ट फंदा बिना बुने उतारेंगे, नेक्स्ट फंदा ऐसे सीधा बुन के उतारेंगे। सेम प्रोसेस हम रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से अपनी फिफ्थ रो कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सिक्स रो। अब सिक्स रो में भी हमारा पैटर्न सेकंड रो की तरह रिपीट होगा। तो देखिए पहला फंदा उतार लेंगे ऐसे, धागा अपनी ही साइड रहेगा और देखिए नेक्स्ट फंदा हम बिना बुने उतार लेंगे। फिर धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे। ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा हमने बिना बुने उतारा, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुन लेंगे। फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुन के उतारेंगे। फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा बिना बुने, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे। सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और बैक साइड से अपनी सिक्स रो कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए बैक साइड से हमारी सिक्स रो कंप्लीट हो गई। सिक्स रो को हमने सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट किया। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में भी हमारा फर्स्ट कलर आएगा। तो देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, ये पहला फंदा उतार देना है। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा है फर्स्ट कलर से, इसको हम बिना बुने उतारेंगे। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा है सेकंड कलर से, इसको हम बुन के उतारेंगे। ये देखिए फिर नेक्स्ट फंदा बिना बुने, नेक्स्ट फंदा बुन के उतारेंगे, फिर नेक्स्ट फंदा बिना बुने उतारेंगे और नेक्स्ट फंदा बिना बुने उतारेंगे। सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से हमने सेवन्थ रो को कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए, ये फ्रंट साइड से हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से एट्थ रो। अब एट्थ रो को देखिए, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा, ये एक फंदा सीधा आ गया, धागा अपनी साइड, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा बिना बुने, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा। सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और बैक साइड से अपने एट्थ रो कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए बैक साइड से हमारी एट्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो। अब नाइन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। नाइन्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। बैक साइड से देखिए जो टेंथ रो आएगी उसको हम सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। इस तरह हम अपने पैटर्न को रिपीट करते जाएंगे और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.